नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Happy Foods की एक नई वीडियो में। मेरा नाम है संदीप यादव। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे पेय पदार्थों को लेकर जो आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करते हैं। दोस्तों, जैसे आप जानते ही हैं कि समय दर समय हमें अपनी बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करना पड़ता है या अपनी बॉडी को डिटॉक्स रखना पड़ता है। इसकी वजह है कि अनहेल्दी फूड्स का सेवन करना। ये अनहेल्दी फूड्स का सेवन करते हुए हम अपनी बॉडी में कुछ ऐसे गंदे पदार्थ को जमा कर लेते हैं जो हमारे डाइजेशन को ख़राब करते हैं, हमारे मेटाबॉलिज्म को डिस्टर्ब करते हैं, हमारे लीवर को डिस्टर्ब करते हैं, हमारी किडनी को डिस्टर्ब करते हैं। दोस्तों, चाहे आप खान पान को लेकर ले लीजिए या नेचुरल वे में भी हमारी बॉडी में कुछ ऐसे टॉक्सिन्स पैदा होते हैं जो विषाक्त होते हैं और जहरीले टाइप के होते हैं, जो हमारी बॉडी को इंटरनल जो ऑर्गन्स हैं उनको डिस्टर्ब करते हैं, जिसकी वजह से हमें तमाम तरह की समस्याएं झेलनी पड़ सकती हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका हम नियमित रूप से सेवन करते हुए अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं, यानी कि अपने लीवर को, अपने किडनी को, अपने मेटाबॉलिज्म को स्वस्थ रख सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे वो मेरे साथी जो सुबह उठते ही पानी पीना पसंद करते हैं। सुबह ही पानी पीने की आदत वैसे हर किसी को डालनी चाहिए। अमूमन ये कहा जाता है कि आपको अपने दिन की शुरुआत गुनगुने पानी से करनी चाहिए। अगर आप उसमें कुछ बूंदे नींबू की डाल लेते हैं, यानी कि आप सुबह ही नींबू पानी का सेवन करते हैं, उसमें प्लेन पानी, सादा पानी लीजिए, या कुछ लोग जो गुनगुना पानी पसंद करते हैं गुनगुना पानी लीजिए, उसमें आधा या एक नींबू निचोड़ कर उसका सेवन कीजिएगा। आपकी बॉडी को ये डिटॉक्स करने का काम करता है। बहुत ही अच्छा एक तरह से लीवर को डिटॉक्स करने वाला, किडनी को डिटॉक्स करने वाला पेय पदार्थ है। दिन की शुरुआत हमें इस पेय पदार्थ से ज़रूर करनी चाहिए। दूसरे नंबर पर दोस्तों मैं बात करूंगा ग्रीन टी की। ग्रीन टी अपने आप में एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। जब भी जिक्र आया है मैंने बताया, आप चाहे वेट लॉस करने की बात कर लीजिए, इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो आपके शरीर में बनने वाले फ्री रेडिकल्स हैं उनको किल करते हैं, उनकी बात ले लीजिए, यानी कि ये आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने का काम करेगा। साथ ही साथ ये आपके लीवर को, आपकी किडनी को डिटॉक्स करने का काम करता है, जो आपके लिए बेहद फायदेमंद होगा। तीसरे नंबर पर दोस्तों बात करूंगा, अगर आप गुनगुना पानी, जैसे मैंने बताया नींबू का पानी सेवन करते हैं, उसके साथ ही आप उसमें कुछ एक अलग तरह से पेय पदार्थ तैयार कर सकते हैं। एक गिलास पानी में या एक जग पानी में आप कुछ खीरे काट कर डालिए, उसमें कुछ फ्रेश पत्तियां पुदीने की डालिएगा। कुछ देर लगभग एक दो घंटा रखने के बाद आप उस पानी का सेवन कीजिए। उसको चबाकर आप खीरे को और उसको भी खा सकते हैं, लेकिन वो पानी जो है वो आपकी जो लीवर है, जो किडनी है, उसमें जितने भी विषाक्त पदार्थ है, जितने भी ऐसे पदार्थ है जो अपशिष्ट पदार्थ है जो हमारे लिए घातक हो सकते हैं, हमारी किडनी के लिए, हमारे लीवर के लिए, ये उनको बाहर निकालने का काम करता है, आपकी बॉडी को ये डिटॉक्स करने का काम करता है। दोस्तों इसी क्रम में मैं बात करूंगा, स्मूदी की बात की जाती है। अगर आपको स्मूदी पसंद है तो स्मूदी बनाने के लिए आप पालक लीजिए, उसमें कुछ अदरक डालिए, थोड़ा सा नींबू डालिए, अजवाइन डालिए, और थोड़ा शहद मिलाकर स्मूदी तैयार कीजिएगा। चाहे आप सिंपल पानी में तैयार कर सकते हैं, नॉर्मल पानी में तैयार कर सकते हैं, या आप इसको नारियल पानी में भी तैयार कर सकते हैं। ये बेहद हेल्दी ड्रिंक तैयार होगा जो आपके लीवर को क्लीन करने का काम करता है, उसको डिटॉक्स करने का काम करता है। साथ ही साथ इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो एंटी इन्फ्लेमेटरी होगी, जो आपके लीवर में, किडनी में जो सूजन हो उसको ये कम करने का काम करेगा। बेहद अच्छा है, अगर आप ब्रेकफास्ट के समय इसका सेवन करेंगे आपके लिए बेहद अच्छा होगा आपके स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों, इसी क्रम में मैं बात करूंगा, एक डंडेलियन करके टी आती है जो बेहद अच्छी है, पौष्टिक है, बहुत एंटीऑक्सीडेंट है। आप लीवर को डिटॉक्स करने की बात कर लीजिए, आप किडनी को डिटॉक्स करने की बात कर लीजिए, आप अपने हार्ट की स्वास्थ्य है उसकी बात कर लीजिए, तमाम तरह से फ़ायदेमंद है। आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट करेगा, आपका वेट लॉस करने में आपको मदद करेगा। तो डंडेलियन टी अगर जो मेरे साथी इसका सेवन कर सकते हैं उनको इस चाय का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ये बेहद अच्छा प्यूरीफायर है जो आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करता है। तो दोस्तों, ये कुछ इस तरह के पेय पदार्थ थे जिनको हमें नियमित रूप से सेवन करते रहना चाहिए अपने लीवर को, अपने किडनी को, अपने मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने के लिए, किडनी और लीवर को डिटॉक्स करने के लिए इनका सेवन करते रहना चाहिए। जब भी कोई फेस्टिवल हो, हम अनाप शनाप खा लेते हैं, कहीं शादी पार्टी में जाते हैं, तो आपको अगले दिन फील होता है कि किसी तरह मैं अपनी बॉडी को क्लीन करूं। तो धीरे धीरे आप इनको अपनाइएगा। ये जितने भी पेय पदार्थ हैं ये सारे के सारे आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने का ये काम करते हैं। और दोस्तों, जैसे मैं बताता हूँ, व्यायाम बहुत अच्छा है। एक डिटॉक्स करने की प्रक्रिया है यूरिन के माध्यम से हम विषैले पदार्थों को बाहर करते हैं, दूसरा स्वेटिंग के माध्यम से। अगर आप व्यायाम करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, स्वेटिंग आएगी तो तमाम तरह के आपके ऑर्गन्स एक्टिव होंगे। चाहे आप वज़न कम करने को लें, अपने डाइजेशन को लेकर लें, या अन्य ऑर्गन्स में ब्लड सर्कुलेशन के लेकर बात करें, व्यायाम बहुत अच्छा है, उसको भी अपनी दिनचर्या में ज़रूर शामिल करिएगा और इसका स्वास्थ्य लाभ ज़रूर उठाइएगा। दोस्तों, यही आज की वीडियो का कंटेंट था। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और इसी तरह की वीडियो को जानने के लिए मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नमस्कार।